कोई भी व्यक्ति आपके दर्वाजे पर आकर खड़ा होता है तो आपकी ड्यूटी है उसकी मदद करने की आपका धरम है वो भगवान है वो भिखारी नहीं है भगवान भिखारी के रूप में आता है भगवान भिखारी के रूप में आ रहा है उसका आप अनादर करके एक त सब चीजों को अपनाने की जरूरत है, खाली सवेरे और शाम पूजा में बैठने से काम नहीं होगा, जब तक ये सारी चीजें मनुष्र के अंदर आएगी नहीं, तभी तक आप आगे चल सकोगे नहीं, तो बात नहीं बनेगी, अब प्रेम ही है, प्रेम को पकड़ो, तो कोई भी साधना आप करो, याद रखो, प्रेम उसमें ऐसे है, जैसे भोजन में नमक, कोई भी साधना अगर आप कर रहे हो, और उसमें प्रेम नहीं है, तो ऐसे फीका लगेगा, भगवान को जैसे नमक के बिना भोजन होता है,